Welcome to Mishika Classes. Let's learn Food, Health and Hygiene Part No. 2 and in today's class we are going to discuss about Nutrients. आज हम किसके बारे में डिसकस करेंगे? आज हम डिसकस करेंगे Food, Health and Hygiene के बारे में और इसमें हम क्या topic डिसकस करेंगे? Nutrients के बारे में. If you like the video, please like it, share it and subscribe हमाई चानल. First of all, what is nutrients? Nutrients किसे कहते हैं? Nutrients कहां present होते हैं? Nutrients क्या करते हैं? इसके बारे में डिसकस करेंगे. It is present in food. Nutrients कहां present होते हैं? हमारे food में. हमारे खाने में present होते हैं nutrients. अब बात आती हैं, वो क्या करते हैं? It helps our body to grow and function properly. वो हमारी body की help करते हैं, किसमें? ग्रो करने में और हमारी body की चाहिए वो internal organs हैं या फिर external organs हैं सभी की functioning properly हो इसका भी कौन ध्यान रखता है? nutrient, कैसे करते हैं? वो energy देते हैं हमारी body organs को और जिसकी वज़र से वो आपना work properly कर पाते हैं Now, the types of the nutrients nutrients कितने types के होते हैं? nutrients are of 7 types 7 types के nutrients होते हैं जो अपने food में लेते हैं First is carbohydrates सबसे पहले कौन से हैं? Carbohydrates Next is fats Next, proteins अब हम एक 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 डिसकल्स करेंगे इनके सब के After that, vitamins Carbohydrates, fats, proteins vitamins, minerals water water rough age These all are the 7 types of nutrients present in our food यह 7 तरह के nutrients होते हैं तब ही हमारी body को full nutrient मिलता है अब हम एक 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 डिसकल्स करेंगे सबसे पहले कोई सा डिसकल्स करने वाले हैं? Carbohydrates के बारे में Carbohydrates क्या होते हैं? It is called energy giving food वो food जो हमारी body को क्या देता है? Energy देता है, ताकत देता है उसको क्या कहा जाता है? Carbohydrates आता है उस category में देखो हमारी body का main काम तीन है एक energy देना दूसरा बनाना उसको grow करने में help करना और तीसरा उसको बचाना protect करना तो सबसे पहले हम energy giving food की बारे हम बारे में बात करते हैं energy कौन देता है, हमारी body को ताकत कौन देता है? वो देता है carbohydrates and fats दो चीज़े हमारी body को energy देता है तो carbohydrates देता है, दूसरे क्या देता है? Fats देता है तो सबसे पहले हम किस के बारे में डिसकुस करेंगे? carbohydrates के बारे में तो carbohydrate is called as energy giving food कार्भो हाइडिर्स को क्या कहा जाता है energy giving food कहा जाता है यह कब जरुद परती है it is used when energy is needed for short duration जो थोड़े ही time के लिए हमारी body को क्या जरुद परती है energy की जरुद परती है तो हम क्या लेते हैं carbohydrate यह थोड़े ही time के लिए देते है energy उसके बाद यह हमारी body के अदर absorb हो जाते है फिर एनर्जी नहीं दे पाते है तो थोड़े time के लिए जब energy की जरुद परती है या फिर मैं यह कहूँ कि carbohydrate हमारी body को थोड़े ही time के लिए क्या देते है energy देते है तो अगर body में carbohydrate सी कम ही हो जाएगी तो क्या होगा we will feel fatigue and reduce the stamina of our body lack of carbohydrate what cause it causes fatigue fatigue में थकावड वो हमारी body के थकावड पैदा कर देंगे हम जल्दी थक जाएंगे काम करते करते and reduce stamina और हमारी body की जो शमता है काम करने की जो capacity है वो भी क्या कर देंगे reduce कर देंगे, कम कर देंगे तो क्या कावड पैदा कर देते हैं अगर ही कमी रहेगी हमारी body में क्या पैदा कर देंगे थकावड और दूसरे क्या कर देंगे हमारी body की जो शमता है उसको reduce कर देंगे, उसको कम कर देंगे इट इस in the form of sugar and starch यह हमारी body में दो form से present होते हैं क्या किस किस की फॉर्म है, sugar और starch वैसे तीन तरह के carbohydrates होते है sugar, starch and cellulose but human bodies होए है वो cellulose को digest नहीं कर सकते हैं वो animals, जो ruminants होते ruminants कोन होते, cattle यानि कि cow, ox, cow यह जो खाते हैं, plants खाते हैं basically, green color कि जो grass को as it is eat कर लेते हैं without any cooking that can digest only cellulose वो ही cellulose को digest कर सकते हैं ok, but we can't eat we can't digest, grass as it is हम सब grass को ऐसे नहीं खा सकते हैं नहीं digest कर सकते हैं नहीं खा सकते हैं तो we can't intake cellulose नहीं ले सकते हैं, means हम grass को ऐसे नहीं खाएंगे, अगर खाएंगे तो what will happen we will get ill, हम भिबार पढ़ जाएंगे so what we have to take और हम कोन को से टैप के लेते हैं फिर काब आइडिट्स? We take काब आइडिट्स of two types, the sugar and the starch. हम sugar और starch को लेते हैं. तो what is sugar and what is starch? Sugar किसे कहते हैं? Starch किसे कहते हैं? Sugar is sweet in taste. जो चीज मीटी होती है खाने में, उसको क्या कहा जाता है? Sugar कहा जाता है. और starch क्या करती है? Starch gives instant energy. Energy तो sugar भी बहुत देती है. अगर आप चीनी खाओगा, तो आपकी body में instant energy आएगी, आएगी. But, as compared to sugar and starch, starch gives instant energy. Starch एकदम से energy देती है. Sugar मीटी होती है खाने में. Starch मीठा नहीं होता है as compared to sugar. Sugar से कमी मीठा होता है. होता है, यह भी मीठा है क्योंकि इसमें भी sugar content कहीं नहीं present होता है. But, जब दो चीज़े comparison किया जाया, तो sugar is more sweet than starch. Sugar ज़्यादा मीठा होता है. Starch यह comparison में, ऐसे ही. Starch gives more energy than sugar. Starch ज़्यादा energy देता है sugar से. तो किसी के कहीं advantage, किसी के कहीं advantage. Okay. Now, we are going to discuss the sugar sources. Sugar sources क्या क्या है? The fruits, the honey, the juice, the chocolates. These all are the sugar sources. यह सब के सब क्या है? Sugar sources है. Next, आदा starch sources. Starch किस-किसे हैं present होता है? The cereals, wheat, rice, potato. These all are the starch sources. यह सब के सब क्या है? Starch sources है. Now, next is the fats. What is fats? Fats किसे कहते हैं? Again, it also provides energy. यह भी क्या होते हैं? Energy giving food होते हैं. It is also called as energy giving food. So, आदा starch में हमें क्या देते हैं? Energy देते हैं. अब carbohydrates जो हमें energy दे रहे थे. That is for the short duration. वो थोड़ी देर के लिए दे रहे थे. But fats gives us energy for long duration. लेकिन जो fats हैं, वो हमें जादा देर के लिए energy देते हैं. It gives energy for long duration. वो जादा देर के लिए energy देते हैं. उसे क्या कहा जाता है? Fats कहा जाता है. लेकिन जो fats हैं, लाजादा दूरेशन तक के लिए इसलिए वो energy दे पाता है. Because they are stored in below our skin. हमारी skin के जस्ट नीचे ही वो जाके store हो जाते हैं. Okay? तो यह difference होगा है carbohydrates of fats का. मैं जो आपको बतारी हूँ, साथ से difference ही बतारी हूँ. Okay? इस carbohydrates short duration के लिए था, fats long duration के लिए, carbohydrates हमारी body की internal organs में जाके store रहते हैं, like liver and stomach, etc. लेकिन जो fats हैं, वो कहां जाके store रहता है? Below the skin. अब वो skin के नीचे हैं, तो वो क्या करता है? It keeps our body warm. वो हमारी body को warm कर रहते हैं, तो अब बात की जाए, अगर हम इसको जादा खा लेंगे, तो what it will cause, तो क्या हो जाएगा? If we intake more fats, it will cause obesity. वो obesity cause कर देंगे, what is obesity? मोटापे को कहा जाता है, obesity. हम मोटे हो जाएंगे. Okay? मोटा होना गलत नहीं होता, but overeating की वज़े से अगर आपको obesity हो रही है, that is wrong. वो wrong है, वो क्या करती है? हमारी body की स्कामिना को, हमारी body की energy level है, उसको down कर देंगे. अगर आप वैसे ही कोई person मोटा है, वैसे ही कोई person fat है, तो उससे उसके energy level पर कोई effect नहीं परता. But if any person is getting over weighted because of intake of maximum amount of fat in his diet, अगर कोई person इसलिए मोटा हो रहा है, क्योंकि वो अपनी diet में fats को ज़्यादा intake कर रहा है, then it will cause obesity. उसको obesity करते है, and it will reduce stamina. It will make you lazy. वो आपको stamina reduce कर देगा, वो आपको lazy बना देगा. Next, अगर इसकी कमी हो जाएगी body में, तो क्या होगा? Lack of fats cause dry skin and hair loss. अगर अपकी body के अंदर fats की कमी हो जाएगी, तो क्या होगा? यह dry skin को cause कर देगी और hair loss कर देगी. बालों को, अगर hair fall होते हैं, तो उसके भी कमी बीचे कहीं नगे reason क्या होते है? Fats होते हैं. What are the fat sources? Butter, oil, ghee, cheese, milk, these all are the fats sources. यह सब के सब क्या है? Fats, sources है. Now next is a protein. What is a protein? Where protein is used in our body? Protein is called as a body building food. Protein को क्या करते हैं? Body building food कहा जाता है. अब body building food का काम क्या होता है? It is used in repairing our damaged cells and growth of new cells. जो basic proteins होते हैं, वो क्या करते हैं? हमारे जो cells damaged होते हैं, जो खराब हो जाते हैं. जैसे चोट लग गई हैं, या कोई बैसा पिमार हो जाता है. तो उससे क्या होता है? Internally harm पहुंचता है. तो उससे क्या होते है? It is used in repairing that damaged cells. वो उन damaged cells को repair करने में help करता है. यह body building भी हैं, तो यह हमारी body की growth में भी responsible है. तो जो जो cells required हैं कि इस चीज के लिए ताकि हम जादे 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 ग्रो कर सके, हम जल्दे जादे बड़े हो सके हमारी internal growth और internal development हो, तो उसके लिए जो new cells की formation है, तो वो भी कोई करता है? प्रोटीन कोस करता है, ओके, नौ वेर अभी यह कहां पर present होता है, skin, nails, hairs, other muscles are directly made up of proteins, जो हमारी body की skin है, nails, hairs, bali है, muscles, mass fascia, इन सब में दो directly protein ही present होता है, जो basically kiratin है, that is present in our hairs in a large amount, वो बहुत ज़र ज़र लार्ज अमौन है present होता है, जिससे दर सब की हमारी हमारी human beings की बात नह in animals also, animals में भी skin, hair, nails and muscles जो है, वो protein से ही बने वे होते हैं, ओके, तो अगर यह कमी हो जाए मारी body में, तो lack of protein क्या कोस करती है, it causes weakness, vision problem and the mental problems, memory losses, memory problems, इस तरह की जो problems, जो basic mind से related है, वो vision की problem को को कॉस करती है, weakness मारी body में लियाती है, now, what are the protein sources, protein sources कौन कौन से है, eggs, pulses, soya bean, peanut, milk, these are the protein sources, and you must know that, soya bean is the richest source of protein, सबसे जादा जो protein होता है ना, वो किस में होता है, in soya bean, soya beans में होता है, okay, this is all about the today's class, we have discussed two parts today, that is energy giving food and the body building food, आज हमने दो classes discuss करें, दो topics discuss करें, कौन कौन से, एक energy giving food, और दो से कौन से है, body building foods को, in next class, we are going to discuss about the protective food, अगली class के अंदर हम protective food के बारे में discuss करेंगे, and the water and the roughage, water और roughage के हम discuss करें, protective foods किसे कहते है, मैं already आपको first class में बता चुक्यों, that is vitamins and minerals, जिनकी deficiency से अलग-अलग diseases cause हो सकती है, okay, तो उनका intake लेना बहुत जरूरी है, okay, after that we will going to discuss about the balanced diet and the food pyramid, तो इसता क्योंके one by one topics हम कवर करेंगे, अपनी इस पुरी series केंदे, that's all for today's class, you have doubt, you can comment, thank you.